राहुल गांधी भाषण देते हुए क्या बोल जाते हैं, शायद वो खुद उसे समझ नहीं पाते होंगे। कांग्रेस बाद में उसे ऊपर नीचे करके भले सफ़ाई दे दे, पर पार्टी को नुकसान तो उठाना ही पड़ जाता है। जिन लोगों ने रविवार को भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन पर राहुल गांधी का भाषण सुना होगा, वो ज़रूर कंफ्यूज हुआ होगा कि राहुल गांधी कहना क्या चाहते हैं। राहुल एक सभ्य नेता है और जानबूझकर उनसे किसी भी धर्म को चैलेंज वाली बोलने की उम्मीद नहीं की जाती है। ज़ाहिर है कि उनके साथ के लोग उन्हें जिस तरह फ़ीड कर रहे हैं, वही सबके सामने उनके मुँह से निकल रहा है। बीजेपी तो ऐसे मौके के ही तलाश में रहती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राहुल के भाषण के 24 घंटे के अंदर ही उन्हें घेर लिया है। फिर कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा सफ़ाई देते रहे, किसी को क्या फ़र्क पड़ता है? खेड़ा कह रहे हैं कि हम तो आसुरी शक्ति से लड़ रहे हैं। आइए देखते हैं कि राहुल गांधी ने कल ऐसा क्या बोल दिया कि पीएम नरेंद्र मोदी ने उसे निशाने पर ले लिया है। राहुल गांधी बोलते बोलते दार्शनिक हो जाते हैं। उसके बाद उनकी बात को समझना मुश्किल हो जाता है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन पर उन्होंने कहा कि हम बीजेपी से लड़ रहे हैं। लोग सोचते हैं कि हम सब एक राजनीतिक दल के खिलाफ लड़ रहे हैं। ये सच नहीं, गलत है। हम राजनीतिक पार्टी से नहीं लड़ रहे हम। ये बात हिंदुस्तान और इसके युवाओं को समझनी होगी। हम एक व्यक्ति, बीजेपी या मोदी के खिलाफ भी नहीं लड़ रहे हैं। उनके कहने का आशय होता है कि वह न बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं और न ही नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ रहे हैं। इसके बाद उसमें हिंदू धर्म की शक्ति की बात घुसा देते हैं। राहुल कहते हैं कि हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है, हम एक शक्ति से लड़ रहे हैं। सवाल है कि वो शक्ति क्या है?
हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं।
अभी शक्ति को समझा ही रहे होते हैं कि उसके पहले ईवीएम आ जाता है, फिर वे कहते हैं कि, कि राजा की आत्मा ईवीएम में है। सही है, राज की आत्मा हर संस्था में है, ईडी, सीबीआई, आईटी में है। इस तरह राजा की आत्मा, हिंदू धर्म की शक्ति को बिना तार्किक रूप से जोड़े ईडी, सीबीआई और आईटी पर आ जाते हैं। ऐसे में श्रोता का कंफ्यूज होना स्वाभाविक है। राहुल गांधी अपनी स्पीच में कह रहे हैं कि वो बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं और न ही नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ रहे हैं। पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहते हैं कि मोदी सिर्फ़ मास्क है, मुखौटा है, जैसे बॉलीवुड के एक्टर हैं, उन्हें रोल मिला है, उनसे जो कहा जाता है वह करते हैं। उनसे कहा कि सुबह उठकर समंदर में जाओ, वह जाते हैं। मैं बता दूँ कि उनकी छप्पन इंच की छाती नहीं, वो खोखले हैं। श्रोता समझ ही नहीं पा रहा है कि राहुल गांधी चाहते क्या है, क्योंकि राहुल न तो बीजेपी का विरोध कर रहे हैं और न ही नरेंद्र मोदी का विरोध कर रहे हैं। इतना दर्शन भारत का आम आदमी कैसे समझ पाएगा? राहुल गांधी कहते हैं कि हम लोग यहाँ उपस्थित सभी राजनीतिक दल न एक दल के खिलाफ लड़ रहे हैं या न किसी एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं। हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है, हम एक शक्ति से लड़ रहे हैं। सवाल उठता है कि वो शक्ति क्या है? जैसे यहाँ किसी ने कहा राजा की आत्मा ईवीएम में है, हिंदुस्तान की हर संस्था में, ईडी में है, सीबीआई में है, हर संस्थान में है।
राहुल गांधी ने कहा कि एक वरिष्ठ नेता कांग्रेस को छोड़ते हैं और मेरी माँ से रोके कहते हैं कि सोनिया जी मुझे शर्म आ रही है, मेरे में इन लोगों से इस शक्ति से लड़ने की हिम्मत नहीं है। ये एक नहीं है, ऐसे हज़ारों लोग डराए गए हैं। जिस शक्ति की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने इनका गला पकड़कर बीजेपी की ओर किया है। राहुल गांधी अगर इतना कहते हैं कि राजा की शक्ति इनका गला पकड़कर ज़बरदस्ती बीजेपी में मिला रही है तो भी सब ठीक था। पर हिंदू धर्म की शक्ति की बात कहने की यहाँ ज़रूरत ही क्या थी? बिना हिंदू धर्म का नाम लिए भी उनका भाषण प्रभावी रहता। निश्चित है कि उनके सलाहकार और स्पीच राइटर सही लोग नहीं हैं, क्योंकि इस तरह की गलती चुनाव के मौके पर कतई नहीं होनी चाहिए। हालाँकि यह सही है कि राहुल गांधी का आशय कोई गलत नहीं रहा होगा। राहुल गांधी को पता ही नहीं होगा कि हिंदू धर्म में शक्ति की व्याख्या क्या है। ईवीएम पर राहुल का तंज बता रहा था कि उन्हें अब यकीन हो चला है कि दूसरे मुद्दे अब काम नहीं करने वाले हैं, क्योंकि सीएए और इलेक्ट्रल बॉन्ड के मुद्दे पर जिस तरह सरकार घिर रही है, उस तरह मुंबई में जुटा विपक्ष इन मुद्दों पर हमलावर नहीं दिखा। ये भी राहुल के सलाहकार मंडली की अयोग्यता की ओर ही इशारा कर रहा है।
मैं आपको बता रहा हूँ, ईवीएम के बिना नरेंद्र मोदी चुनाव नहीं जीत सकता है।